अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है फ़िज़ा अब्दुल मनान। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। Gohar Publishers में आप सबको खुश आमदीद। हमारा मोटो है redefining the geography of education through digital resources for conceptual learning और हमारी किताब का नाम है Gohar Grace Urdu prep five plus. जी बच्चों, सबसे पहले डाल की मश्क में हम करेंगे डाल से शुरू होने वाली तस्वीरों को मिलाएं और नीचे इनके नाम लिखें। हमें क्या करना है, जो डाल की तस्वीरें यहाँ पे मौजूद हैं हमें उन सबसे पहले देखना है हमारे पास कौन सी तस्वीर मौजूद है। उसके बाद हमें क्या करना है, इनका नाम लिखना है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास क्या मौजूद है, हमारे पास मौजूद है डबल रोटी। डबल रोटी को सबसे पहले हम किसके साथ मिलाएंगे, डाल के साथ मिलाएंगे इस तरह से। उसके बाद हमारे पास मौजूद है डुगडुगी। इसको क्या कहते हैं, डुगडुगी। आप लोगों ने देखा होगा गली में एक आदमी आता है जो बंदर लेकर आता है, उसके पास एक बकरी भी होती है और कभी-कभी एक रीछ भी होता है, और वो उनको क्या करता है, वो डुगडुगी को ऐसे करके बजाता है और वो जो बंदर होता है वो उस पर वो जो कहता है वो करके दिखाता है। तो इसको क्या कहते हैं हम, डुगडुगी। इसके बाद हमारे पास यहाँ पे मौजूद है डब्बा। डब्बा, सबसे पहले हमने डब्बा रोटी को डाल से मिलाया, अब डुगडुगी को भी डाल से मिलाएंगे। इसके बाद डिब्बे को भी हम, यहाँ पे हमारे पास डब्बा मौजूद है, इसको भी डाल से मिलाएंगे। यहाँ पे हमारे पास मौजूद है ड्रम। ड्रम को भी किससे मिलाएंगे हम, डाल के साथ मिलाएंगे। और आखिर में हमारे पास मौजूद है डॉक्टर। डाल ड डॉक्टर, डाल ड डॉक्टर, ठीक है। डाल ड डबल रोटी, डाल ड डुगडुगी, डाल ड डब्बा, डाल ड ड्रम और आखिर में मौजूद है डॉक्टर। अब हमें क्या करना है, तस्वीर को मिला तो दिया हमने डाल से, अब हम क्या करेंगे, इसको लिखेंगे। और कहाँ लिखेंगे, इस जगह पे। सबसे पहले हम लिखेंगे डबल रोटी। डबल रोटी कैसे लिखेंगे, ड, सबसे पहले लिखेंगे डाल, बे लाम बल डबल, रे वाओ टे छोटी ए टी, डबल रोटी। ये क्या हो गया, डबल रोटी। जी अब हम लिखने जा रहे हैं डुगडुगी, और वो कैसे लिखेंगे, डाल गाफ इस तरह से और गाफ छोटी ए गी, डुगडुगी। इसके बाद हमारे पास मौजूद है डब्बा। डब्बा कैसे लिखेंगे, डाल बे अलिफ बा और इसके ऊपर आ जाएगी इस तरह से लिख देंगे इसको डब्बा। आगे हमारे पास मौजूद है ड्रम, ड रम, डाल रे मीम ड्रम। और आखिर में हमारे पास मौजूद है डॉक्टर, डाल अलिफ डा काफ टेरे टर, डॉक्टर। तो ये हमारा मुकम्मल हो गया डबल रोटी, डुगडुगी, डब्बा, ड्रम और डॉक्टर। बढ़ते हैं आगे। आगे हमारे पास हमें क्या करना है, दिए गए अल्फाज के हरूफ अलग अलग करके लिखें। हमें क्या करना है, यहाँ पे हमारे पास कुछ हरूफ दिए गए हैं, हमें इनको क्या करना है, अलग अलग करके लिखना है और वो कैसे लिखना है शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे डाल, यहाँ पे डाल, उसके बाद हमारे पास मौजूद है बे की छोटी शक्ल, डाल बे ये, ये लिखेंगे। यहाँ पे हमारे पास ये की छोटी शक्ल मौजूद है, यहाँ पे हम ये लिख देंगे और आखिर में हमारे पास आ जाएगा अलिफ, ये हो जाएगा डिब्बिया। आगे हमारे पास मौजूद है डंडा, डाल आप देख सकते हैं अलग ही लिखा हुआ है, डाल को हम अलग ही लिखेंगे। इसके बाद हमारे पास लिखेंगे हम नून, नून की शक्ल मौजूद है, नून के बाद फिर से हमारे पास मौजूद है डाल, इस तरह से, और आखिर में आ जाएगा हमारे पास अलिफ, डंडा। जी आगे हमारे पास मौजूद है डुगडुगी, डुगडुगी को भी हम क्या करेंगे, अलग अलग करके लिखेंगे। सबसे पहले हम लिखेंगे डाल गाफ, डाल गाफ, डाल डुग डु गाफ ई छोटी ए, इस तरह से लिख देंगे, ये हो जाएगा डुगडुगी। इसके बाद हमारे पास मौजूद है डॉक्टर, डॉक्टर कैसे लिखेंगे, डाल अलिफ काफ टे रे, डॉक्टर। आगे हमारे पास मौजूद है डरपोक और वो कैसे लिखेंगे, डाल रे पे वाओ काफ, डरपोक। और आखिर में हमारे पास मौजूद है डाकिया और वो कैसे लिखेंगे, डाल अलिफ काफ ये और आखिर में आ जाएगा अलिफ, डाकिया। जी बच्चों, उम्मीद करती हूँ कि आपको डाल की मश्क समझ में आ गई होंगी। किसी बड़े की रहनुमाई के साथ इसको दोहराते रहें ताकि रवानी बनी रहे। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।